Hello everyone, welcome to Legal Insights Hub और हमारा आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है how to present case laws. Law students के हवाले से ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उनके लिए इसको समझना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये उन्हें बाकायदा Case Laws पढ़ाए भी जाते हैं और उनकी जो प्रैक्टिकल फील्ड है उसमें भी इनकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो Case Laws को हम सबसे पहले समझेंगे तो Case Laws ऐसे judicialdecisions हैं जो बाकायदा कोर्ट रूलिंग्स के बाद इस्टेब्लिश, कोर्ट रूलिंग्स के थ्रू इस्टेब्लिश किए जाते हैं। जब भी हम कोई केस लॉ देखते हैं तो हमें सबसे पहले उसकी एक जो पॉइंट नज़र आता है, that's called citation. जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल भी दी हुई है 2021 SCMR 325। तो Case Laws की डिफरेंट साइटेशंस हो सकती हैं। यहाँ पे मैंने SupremeCourt मंथली रिव्यू के हवाले से एग्जाम्पल डाली हुई है। यहाँ पे हम इसको पढ़ते इस तरह से कि ये ईयर हो जाता है, then SupremeCourt monthly review SCMR and then इसको पेज के हवाले से पढ़ा जाता है, लाइक जैसे page 325। And then next point हमारे पास जो आता है वो parties के हवाले से होता है कि कौन सी पार्टी जो है इस केस के अंदर petitioner है और कौन सी respondent है। यहाँ पे वर्ड्स वेरी भी कर सकते हैं, जैसे appellant रिस्पोंडेंट्स हो सकता है, प्लेंटिफ डिफेंडेंट्स हो सकता है। तो यानी कि parties के हवाले से जो है मेंशन किए किया जाता है कि कौन सी party in the present case जो है वो petitioner साइड पर है और कौन सी पार्टी respondent साइड पर है। Then हम उस केस के अंदर मौजूद जितनी भी रेलेवेंट legal provisions जो उसके अंदर डिस्कस की गई हैं, जो statutes उसमें डिस्कस किए गए हैं, हम उनको बाकायदा डिटेल में डिस्कस करते हैं। जैसे इन केस हमारे पास कोई ऐसा केस है जिसमें मर्डर के हवाले से मैटर है, तो वहाँ पे पॉसिबल legal provisions जो हैं वो 302 PPC हो सकती है, या जो भी अदर रेलिवेंट प्रोविजंस होंगी उस केस लॉ में मौजूद, हम उन सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे। Then हमारे पास उस केस के facts आ जाते हैं, हम उसको बाकायदा डिटेल में नरेट करते हैं और जो भी सारा उस केस का सिनेरियो क्या है, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या फैक्टर्स जो हैं वो इन्वॉल्व्ड हैं, वो हम facts में डिस्कस करते हैं। एंड then जो पॉइंट आता है वो Arguments का है कि जो भी parties के जो Counsels हैं, अगर petitioner साइड है तो वो अपने Arguments प्रोवाइड करती है एंड then respondent साइड का जो काउंसल है वो अपने Arguments जो हैं उधर प्रोवाइड करते हैं, अपनी साइड का जो भी उनका डिफेंस है वो Arguments के थ्रू वो सामने रखते हैं। एंड then हमारे पास ये एक फाइनल स्टेप आता है विच इज़ लाइक judgement. तो अल्टीमेटली जो है आ, सारे स्टेप्स को यानी सारे facts को मद्देनज़र रखते हुए, सारे प्रोविजंस को देखते हुए और Counsels के Arguments को सुनने के बाद अल्टीमेटली जो भी judges हैं और जो भी कोर्ट है वो अल्टीमेटली अपना फाइनल डिसीजन judgement के थ्रू पास करती है। तो ये है सारा एक Case Laws का सीक्वेंस के Case Laws Ko Kis Trhan से जो है वो डिस्कस किया जाता है और Case Laws के स्टेप्स किस तरह हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी और अगर आपका कोई पॉइंट है या कोई क्यूरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video and please subscribe to my youtubechannel.